हरे कृष्णा। आइए जानते हैं कि मनुष्य पापों से कैसे मुक्त हो सकता है। ऐसे पाप जो कि वो नहीं चाहते हुए भी ये सारी पाप कर्म उसको करना ही पड़ता है, अर्थात इन पापों का भागीदार उसको होना ही पड़ता है, क्योंकि मनुष्य जीवित रहने के लिए उसको भोजन की ज़रूरत है। भोजन के बिना मनुष्य जिंदा नहीं रह सकता है। और बोलते हैं उस भोजन को पकाने में, उस भोजन को बनाने में कई प्रकार के पाप होता है, जिसको गृहस्थ मनुष्यों के लिए पंचसुना का स्थान बताया गया है, अर्थात पांच प्रकार के पशु वध करने का स्थान बताया गया है। जैसे मनुष्य कुछ खाना पकाएगा, उसके पहले खाने का जो दाना है, चावल हो, आटा हो, जो भी है, उसको तो तैयार करना पड़ेगा। तो उसको तैयार करने के लिए वो पांच प्रकार के स्थान से गुजरना पड़ता है। जैसे पहले होता था, ओखली होता था, फिर चक्की, चूल्हा, घड़ा और झाड़ू, ये पांचों की सहायता के द्वारा उस अन्न के कण को पकाने के लायक बनाया जाता था। और ये जो ओखली है, चक्की है, चूल्हा है, घड़ा है और झाड़ू है, बोलते ये पांच पंचसुना का स्थान है, पांच प्रकार के पशुवध करने का स्थान है। इसलिए नहीं चाहते हुए भी ये पांच प्रकार के पाप करना ही पड़ता है मनुष्य को। इसलिए जो कुछ भी वो खाना बनाता है, भोजन बनाता है, अगर उस भोजन को भगवान के प्रति अर्पण कर देता है तो वो भोजन एक प्रकार से उसका यज्ञ बन जाता है। भगवान के उद्देश्य से किया गया प्रत्येक कर्म वो यज्ञ बन जाता है। और उस यज्ञ का भगवान को अर्पण करने के बाद जो अवशेष बचता है, अर्थात यज्ञ का अवशेष, उसको अगर मनुष्य खाता है तो फिर वो समस्त प्रकार के पापों से मुक्त हो जाता है। जैसे कि भगवान स्वयं इस बात को कहते हैं कि यज्ञ शिष्ट सनासंतो मुच्यन्ते सर्व किल्बिषैः ही।
तो जो श्रेष्ठ मनुष्य है, जो भगवान का भक्त है, इस प्रकार अपने स्वयं के स्वार्थ के लिए उस भोजन को नहीं पका के उसको अगर भगवान के प्रसन्नता के लिए या भगवान को अर्पण करने की इच्छा लेकर के अगर उसको वो पकाता है, बनाता है और भगवान को अर्पण करने के बाद उसको खाता है, तो फिर वो समस्त प्रकार के पापों से मुक्त हो जाता है। केवल भोजन की ही बात नहीं, मनुष्य जितने भी कर्म करता है, बोलते उन कर्मों को करने में भी वो इतने पाप संग्रह कर लेता है कि उन पापों को बोलते चौरासी लाख जोनी भ्रमण करने के बाद और नरकों का दुख भोगने के बाद भी बोलते हैं वो पाप का राशि खत्म नहीं होता है, वरन संचित के रूप में वो बाकी रह जाता है। इसीलिए कहते हैं ना, मनुष्य जोनी एक ऐसा अद्भुत खेती है जिसमें जो भी पाप का या पुण्य का बीज बोआ जाता है, बोलते हैं वो अनोग अनेक जन्मों तक उस प्रकार के फल देता रहता है। अगर पाँच का पाप का बीज बोओगे तो पाप का फल देगा, पुण्य का बीज बोओगे तो पुण्य का फल देगा। इसलिए वास्तव में विचार करें तो ये जो मनुष्य जन्म है ये सब जन्मों की आदि भी है और अनंत जन्मों के ये अंतिम जन्म भी है। किस प्रकार से? देखो, अगर मनुष्य इस मनुष्य शरीर प्राप्त करके इसी जन्म में ही वो भगवान का भजन करके भगवान को प्राप्ति कर लेता है तो वो उसका अंतिम जन्म है। उसको फिर दोबारा इस मृत्यु के चक्कर में बार बार जन्म लेना नहीं पड़ेगा। भगवत प्राप्ति होने के बाद उसका वो अंतिम जन्म है, वो सीधे भगवत धाम प्राप्त करता है। और भगवान का प्राप्ति ना कर सके, मनुष्य जन्म प्राप्त करने के बाद भी, अगर उसने मनुष्य जन्म प्राप्त करने के बाद भी भगवान का प्राप्ति ना कर सके तो फिर वो अनंत जन्मों का बोलते ये आदि जन्म है। अर्थात यहाँ से फिर अनंत जन्मों तक अनंत योनियों में भ्रमण करना ही पड़ेगा।
ऐसा। इसीलिए कहते हैं कि ये निश्चय कर लेना चाहिए कि मैं और पाप कर्म नहीं करूँगा, अर्थात जो भी कर्म करूँगा मैं वो केवल और केवल मात्र भगवत प्रसन्नता के लिए ही करूँगा, भगवान की प्रसन्नता के लिए ही करूँगा। जब इस प्रकार के कर्म भी केवल भगवान के उद्देश्य से भगवत प्रसन्नता को लक्ष्य करके किया जाता है, वो कर्म भी बंधन का कारण नहीं होता है, वो भी यज्ञ बन जाता है। और उस यज्ञ के द्वारा भगवत इच्छा से जो कुछ भी प्राप्त हुए उसी को भगवत समर्पित करके अपने जीवन धारण करना ही बल्कि समस्त प्रकार के कार्मिक पापों से भी वो मुक्त हो सकता है। इसलिए अपने सुख के लिए, अपने स्वार्थ के लिए कुछ भक्षण करो या कुछ कर्म करो, वास्तव में वो पाप का ही भक्षण करता है। भोग की सामग्री या अपने सुख सुविधा के लिए जो भी अपने स्वार्थ के लिए एकत्रित करता है वो पाप ही एकत्रित करता है। और अगर भोजन के माध्यम से हो, कर्म के माध्यम से हो, भोग सामग्री के माध्यम से हो, अगर वो सब भगवत प्रसन्नता के उद्देश्य से किया जाता है, बल्कि ये सब करने में, ये सब कर्म करने में जितना भी पाप होता है, बल्कि उन संपूर्ण पापों से मनुष्य सदा के लिए मुक्त हो जाता है। इसलिए कहते हैं कि यज्ञ शिष्टामृत भुजो जान।